दादी नानी के असरदार घरेलू उपाएं रसोई में गुस्ते ही नाक में घी या सरसो का तेल लगाएं सिर और फेपड़े स्वस्थ रहेंगे करेला, मेती और मूली यानि कड़वी सबसियां भी खाएं रक्त शुद रहेगा मटके वाले से ज्यादा ठंडा पानी ना पिएं दाथ ठीक रहेंगे प्लास्टिक और अल्यूमेनियम रसोई से हटाएं दोनों कैंसर के बड़े कारकर हैं माइक्रोवेव ओवन का प्रयोग कैंसर का कारण बनता है खाने की ठंडी चीजें कम से कम खाएं पेट और दाथ को खराब करती हैं बाहर का खाना बहुत ठानिकारक है खाने से समद्दित ग्रुप से जुड़कर सब घर पर ही बनाएं तली चीजें छोड़ें वजन यंतृत और ऐसेडिटी ठीक रहेगी खाने की ठंडी चीजें कम से कम खाएं पेट और दाथ को खराब करती हैं बाहर का खाना बहुत ठानिकारक है खाने से समद्दित ग्रुप से जुड़कर सब घर पर ही बनाएं तली चीजें छोड़ें वजन नियंतृत और ऐसेडिटी ठीक रहेगी मैदा, बेसन, छोले, राजमा और उरत कम खाएं गैस की समस्या से बचेंगे अदरक, अजवाइन का प्रयोग पढ़ाएं गैस और शरीर के दर्थ कम होंगे बिना कॉलांजी वाला अचार हानिकारक होता है मेरे विचार कैसे लगे, दादी नानी के नुकसे कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा स्वस्थ रहें, खुश रहें धन्यवाद प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और सब्सक्राइब कर दीजे मेरी वीडियो इसको बहुत साथ प्यार दीजे कि मैरे ऐसी और कई वीडियो आपके लिए ले के आऊ जो आपके स्वस्थ के लिए अच्छी हो